So welcome back to Gaming Era. तो क्या हाल है आप सब लोगों की, उम्मीद करता हूँ सब कुछ बढ़िया ही होगा। अब रिसेंटली यार आपको Hydra वाला सिनेरियो तो पता ही होगा, जिसमें यार Hydra के जितने भी बड़े बड़े क्रिएटर्स थे वो लीव कर चुके हैं एंड डायनामो और उनके बीच क्या कुछ चल रहा है उसके रिगार्डिंग मैंने आपको डायनामो ने लाइव स्ट्रीम पर क्या कुछ बताया था वो मैंने आपको दिखा दिया था इस वाली वीडियो एंड जिसने भी अभी तक नहीं देखा है वो ये वाली वीडियो जाकर के चेकआउट कर सकते हो। वहीं अब इसके आगे बात करें तो Alpha Clasher ने ये बोला था कि वो एक लाइव स्ट्रीम करेंगे जहां पर वो और बाकी के मेंबर्स जिन्होंने लीव करा है सारी चीजें क्लैरिफाई करने वाले हैं। तो यहाँ पर वो लाइव स्ट्रीम करते हुए नजर आए जहां पर वो काफी सारी चीजें क्लैरिफाई करते हैं। सो, जैसे कि आपको पता होगा उन्होंने फर्स्ट लाइव स्ट्रीम में जहां पर उन्होंने अनाउंस करा था अपने सेपरेशन को, वहां उन्होंने एक वर्ड यूज करा था Bottleneck. अब यार इस वर्ड का एग्जैक्ट मीनिंग क्या है उस चीज के बारे में अल्फा यहाँ पर बात करते हैं।
बट बूट कैम्प में बहुत सारी चीज़ें थी जिसमें मुझे मेरा बहुत ज़्यादा एंगेजमेंट लगता था। मे it be boot camp में क्या क्या ग्रोसरीज़ में ज़्यादा पैसे लग रहे हैं तो हमें यशराज को अलाइन, मुझे यशराज को अलाइन करना है कि यशराज थोड़ा ध्यान रखो पैसे जा रहे हैं यहाँ पर। कभी कभी मुझे लिस्ट लेके बैठना पड़ता था। एक वेजिटेरियन होने के नाते में कभी कभी चिकन ज़्यादा जा रहा है, ये जा रहा है, सारी चीज़ें मुझे देखना पड़ता था। एक तो वो हो गया। फिर बूट कैम्प में सारे लोग अपने कंटेंट क्रिएशन कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं सही तरीके से, वो देखना पड़ता है। उसके बाद बहुत सारी चीज़ें और भी होती है बूट कैम्प में, जैसे कि डायनामो ने कहा, ये सिर्फ बूट कैम्प नहीं है, छोटा सा घर नहीं है, ये संभालना मतलब पूरे एक शहर संभालना जितना होता है, जिसके अंदर आपके सारे हेल्पर्स, सारे जो आपके फाइव स्टार के जो शेफ़ हमने रखे थे, उनको कुछ नेसेसिटी है, because everyone is new, correct. इतनी सारी चीज़ें। Hydra ई स्पोर्ट्स आपको पता है कि टॉप फ्लोर पे थी हमारे साथ। I had to सी कि वो लोग सही तरीके से प्रैक्टिस कर रहे हैं कि नहीं, I had to सी कि उन लोग को सही तरीके से इक्विपमेंट्स मिल रहे हैं कि नहीं, कस्टम्स रूम सही से खेल रहे हैं कि नहीं, सारी चीज़ें हम बहुत सारा एंगेजमेंट लगता था। And on top of that I have to see my content, my loco watch hours and my vlogging, my shorts channel. In short, एक Bottleneck में आपको एकदम सिंपल भाषा में बोल पाऊँ तो एक बॉटल है क्या अपने पास? देखो, एक शॉर्ट में बता रहा हूँ that I have this amount of potential, ठीक है, ये जो मेरा हाथ जहाँ पर है, but because of all the load on me, ये जो Bottleneck दिख रही है आपको, इतना पोटेंशियल ऐसे नहीं निकल पा रहा है, ये पूरा क्लब होके यहाँ से जा रहा है।
सेकेंडली वो यहाँ पर बात करते हैं कि बूट कैंप बंद क्यों हुआ एंड उनके ऊपर कितना प्रेशर और कितनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज थी।
बूट कैम्प बंद क्यों है, ये सारी चीज़ें पे और डिटेल में हम लोग आपको बताएंगे। बट बूट कैम्प बंद कब होता है? जब वर्स्ट सिचुएशन आ चुकी होती है। तो वर्स्ट सिचुएशन अचानक से नहीं आ जाती, कम धीरे धीरे बिल्ड होती है from couple of months. So चार पाँच महीने बूट कैम्प जब बंद हुआ उसके पहले से सारी चीज़ें हाथ से हाथ से छूट रही थी, जो कि हम लोग कंटिन्यूसली डिस्कशन करते थे कि कैसे इंप्रूव कर सकते हैं, कैसे इंप्रूव कर सकते हैं, बट हाथ से छूट रही थी। सो जब बूट कैम्प फॉर एग्जांपल आठ महीने दस महीने के लिए चला, five months were the golden months, उसके बाद के जो पाँच महीने थे there were the they were one of the worst months जिसमें हम लोग गुजर रहे हैं। But we did not show anything on our face to you guys, because ये सारी हमारी चीज़ें हैं, हमें इंटरनली सॉर्ट करनी है एज अ फैमिली। हम लोग ने आज तक कभी आपके सामने आके नहीं बोला कि यार बूट कैम्प में इतनी तकलीफ हो रही है हमें, करेक्ट।
जो फाइव मंथ्स थे, वर्स्ट फाइव मंथ्स थे, चालू होने चालू हो चुके थे। वर्स्ट मंथ्स में we were together, we did several meeting, several कितनी सारी मीटिंग्स हमने करी जहाँ पर हम लोग बैठ के बातें कर रहे हैं कि यार ये चीज़ सही नहीं चल रही, हमें इन सब हम सबको मिलकर इस पर वर्क करना है। ई स्पोर्ट्स हमारा चार महीने बाद आया यार, बूट कैंप खत्म हो, बूट कैंप चालू होने के बाद। समझ रहे हो कितनी सारी टाइम लग रहा है सारी चीज़ें एग्जीक्यूट होने में।
ऑल्सो यहाँ पर बात करते हो कि उन सबने डिसीजन क्यों लिया Hydra लीव करने का।
यार जो जो हेटर्स हैं, जो बोलने वाले हैं वो तो बोलेंगे ही, बट जिन्हों जो अपना हल्का सा भी दिमाग लगाएगा ना टेन परसेंट, उनको दिख जाएगा कि वाई Hydra अब तक ई स्पोर्ट्स में कोई प्रॉपर बड़ा तरीके का नहीं ले पाई अब तक trophy, correct, why content creation में कुछ अवार्ड नहीं मिल रहा है। ये सारे क्वेश्चंस आप खुद से पूछोगे ना तो आपको पता चल जाएगा कि कब से ये फेज चालू हो गया है, ठीक है। वेरी सिंपल चीज़ है, सिंपल। बहुत सारी चीज़ें होती हैं, हेल्पर्स हो गए, एम्यूनिटीज़ हो गए, फर्नीचर हो गया, इंटीरियर हो गया, से लेके सारी चीज़ें।
इलेक्ट्रॉनिक्स, ई स्पोर्ट्स,
या ई स्पोर्ट्स लाइनअप को जो सैलरीज, जो मेंटेनेंस होता है, उनके फ़ोन्स, उनके डिवाइसेस, सारी चीज़ें होती हैं।
<clears throat> Five star chef.
Five star जो हमारे शेफ़ हैं, यस <laughs> हाँ, वो तो फाइव स्टार शेफ़ जो हमारे थे उनकी सैलरी तो यस करेक्ट है, जो डायनामो बोला था वो भाई सुनो उनकी सैलरी क्या है, तो वो सैलरी, सारी चीज़ें हमें बहुत सारे क्लैन मेंबर्स पे भी इक्वली अमाउंट ऑफ प्रेशर था।
उनकी सैलरी।
And on top of that अगर अगर आप हंड्रेड परसेंट में से आप डिवाइड करो कि कौन कितना कर रहा था, तो thirty thirty percent of the thirty percent of the strength जो बूट कैंप की इन टर्म्स ऑफ फाइनेंस था, that was Dynamo's portion, and seventy percent of the pressure of the whole boot camp was our clan members portion. So but I am just taking a calculated risk analysis कि यार what after के पाँच साल बाद मेरी शादी हो जाए तो मुझे अपनी वाइफ को संभालना है, मुझे अपने मॉम डैड का थोड़ा बुढ़ापा संभालना है, क्योंकि मैं वहाँ भी रहूँगा ना, ऑब्वियस सी बात है। सो, ऐसा ना हो कि भाई, और मैं यूट्यूब भी संभालूँ उस टाइम पे, तो ऑब्वियस सी बात है किसी एक चीज़ पे तो हम थोड़ा डाउन होंगे ही। सो, आज से चार साल है हमारे पास शादी होने तक, मेरे हिसाब से एम्पर की थोड़ी जल्दी हो जाएगी, तो चार साल में भी हम लोग ऐसे स्टैगनेंट चलने वाली चीज़ मेरे दिमाग में तो नहीं रहती है, एंड इनके भी दिमाग में नहीं रहती है, क्योंकि ये लोग भी डेफिनेटली बोलते हैं कि यार आज से चार साल बाद अगर मैं वही एक हज़ार एक लाख लाइक्स पे रहा, एक लाख सॉरी एक लाख व्यूज़ पे रहा, इसी वन पॉइंट सेवन मिलियन पे रहा, तो क्या फ़ायदा है यार, अभी घिस दो यार जितना घिस सकते हो।
एंड अल्फा यहाँ पर यह भी बताते कि डायनामो के फादर को जब ये चीज पता चली थी तो वो भी काफी शौक थे यार कि अल्फा ये बात कह रहा है लीव करने की। एंड इसके बारे में अल्फा यहाँ पर बात करते हैं, ओवरऑल सिनेरियो आप देख सकते हो।
इतने बुरे टाइम, जैसे कि श्रीमान भाव का मैंने कल देखा कि श्रीमान भाई वॉज वेरी हार्ट ब्रोकन जब वो उन्होंने सुना कि Hydra क्लैन वाले मेंबर्स छोड़ रहे हैं, और उन्होंने ये भी बोला था कि इतने बुरे टाइम पे सबको एकत्र रहना चाहिए, तो एकत्र आप रहना चाहिए, करेक्ट, जो कि बहुत ज़्यादा प्रॉपर बात कही है श्रीमान भाव श्रीमान भाव ने। बट जब इसी बुरे टाइम में हम एकत्र नहीं रह रहे हैं तो there has to be a very big reason जब हम नहीं रह रहे हैं, ठीक है। तो अपना थोड़ा दिमाग लगाओ अच्छे तरीके से, तो आपको ऑटोमेटिकली सारे आंसर्स मिल जाएंगे। इवन जब मैंने डायनामो से लास्ट टाइम बात करी थी, हम सब ने बात करी थी, तब डायनामो ने ये भी बोला था कि यार मैंने अपने पापा को थोड़ा ये शेयर करी चीज़ें, उनके पापा तो लिटरली मान ही नहीं रहे थे कि अल्फ़ा ये स्टेप ले रहा है।
मैंने फिर रिप्लाई दिया डायनामो को कि यार जब आपके पापा ये बोल रहे हैं कि अल्फा ये स्टेप नहीं ले सकता और फिर भी अल्फा ये स्टेप ले रहा है, so you have there has to be something very much effed up in the clan जो कि सही होनी चीज़ें चाहिए।
ऑल्सो इसी के साथ ही साथ कुछ स्क्रीनशॉट्स हमें देखने को मिले थे जहां पर अल्फा एंड बाकी एक्स Hydra मेंबर्स के पास एक रोल हमें देखने को मिला 8 बिट सर्वर पर, एंड वहां पर रोल था 8 बिट क्रिएटिव्स का। तो काफी रूमर्स ऐसी आ रही थी कि ये लोग 8 बिट क्रिएटिव्स ज्वाइन करने वाले हैं। तो वेल इसी चीज को अल्फा यहाँ पर क्लैरिफाई करते कि ऐसा कोई भी सिनेरियो नहीं है and overall behind the scene उस रोल के पीछे क्या कुछ है वो आप देख सकते हो।
तो मैंने अंतर्यामी भाई से बात करी है, मैंने केस टू भाई से बात करी है, साइमल्टेनियसली मैं ठग भाई और गोल्डी भाई से बात करने गया था। कहाँ मैं बात करूँगा, कॉल पे बात करूँगा क्या उन दोनों से? नहीं होता। These guys talk very professionally, very straight up to the point and सही जगह पर बात करते हैं। तो बेस्ट जगह कौन सी रहेगी बात करने के लिए? क्या हम लोग कॉल पे तो नहीं होती ना ये सारी चीज़ें। So Discord, we have to join Discord आप प्रॉपर। एंड जब मैं Discord ज्वाइन करता हूँ, जिस वीसी में वो लोग बैठते हैं उस वीसी में एंटर करने के लिए they have to give me a power, role power. वो रोल जब देते हैं मुझे तभी जाकर मैं वो वीसी में एंटर कर पाता हूँ। Very simple thing. Brand stream वाली भी बात बोली थी कि कुछ लोग सिर्फ ब्रांड स्ट्रीम करने के लिए आते थे। यार तो मैं ऑनेस्टली बता रहा हूँ, कुछ लोग कुछ लोग कुछ लोग बहुत लोग हो गए थे बीच में कि कुछ लोग काम कर रहे थे, कुछ लोग सिर्फ ब्रांड स्ट्रीम कर रहे थे। तो एक बार खाली एक ही क्वेश्चन है मेरा डायनामो से कि आप लोग पूछ लेना, एक बार इतना ही पूछ लेना कि कौन कुछ लोग थे जिन्होंने बूट कैंप में सही से काम नहीं करा और कौन कुछ लोग थे जो जो सिर्फ ब्रांड स्ट्रीम करने के लिए लाइव आते थे। Because हमारे तरफ से एक बार आप मेरी सारा चैनल स्क्रॉल भी करोगे ना, आठ महीने मुझे बूट कैंप में एक भी ब्रांड नहीं मिली थी, ना ही हम में से किसी को।
मैं कर रहा हूँ।
ये तो पहली ब्रांड स्ट्रीम कर रहा है अभी। बोलो Ayush, one of the most regular बंदा ऑफ द Hydra clan, ये आज तीन साल बाद अपनी पहली ब्रांड स्ट्रीम कर रहा है। सो, आप समझ सकते हो कि किसके लिए बोला गया था या क्या बोला गया था, हमको कुछ नहीं आइडिया। बट हाँ, एक और बात है, क्या यही एक सिर्फ सॉल्यूशन था कि Hydra छोड़ना पड़ेगा? तो हाँ गाइस, सिर्फ ये एक ही सॉल्यूशन था, because हम लोग ये पिछले आठ महीने से बोले जा रहे हैं कि things are not looking good, things are not looking good, not looking good, but still थोड़ी एक्शन लेने में गड़बड़ हो रही है, maybe because Dynamo is a little bit depressed and we all are little bit depressed. So but still we tried our level best to lift it up, but unfortunate.
Also कल मैंने आपको बताया था कि एक, एक और मेंबर है जिन्होंने Hydra लीव करा है, वो है Hydra ज़्यूस। अब उन्होंने इन सबके बाद लीव क्यों करा उसके बारे में वो बात करते हैं, जहां पर वो ये बताते हैं कि वो फॉरेन जाने वाले स्टडीज के लिए। अब यार ओवरऑल इसके कंक्लूजन की बात करें तो डायनामो की साइड से भी हमें यही कंक्लूजन देखने को मिला था कि यार चाहे वो मेंबर्स लीव कर गए लेकिन कोई भी हेटरेट नहीं है। एंड यहाँ पर भी इन लोगों ने यही चीज क्लियर करी है कि चाहे ये लोग लीव कर चुके हैं but Hydra was, is and will always be a family. So conclusion is Hydra के गोल्स अलग थे एंड इन क्रिएटर्स के गोल्स अलग हैं, तो इस वजह से वो साथ रह के काम नहीं कर सकते, but a family will always be a family.
कि Hydra ग्रो ही करे, आगे ही बढ़े। इनफैक्ट जितने भी नए Recruits हो रहे हैं, ऑल्दो हमारे हमारे गोल्स अलाइन नहीं हो पाए तो डजेंट मीन कि हम छोड़ के हम बुरा चाहते हैं उसका।
Yep.
भी वो रिस्पेक्ट हमारे दिल में हमेशा रहेगी Hydra के लिए।
Yep.
क्योंकि हमने वो टाइम शेयर किया है यार, हम बहुत सालों से एक दूसरे को
भाई।
Yup.
जानते हैं, तो वो है बॉन्ड हमारा अभी भी। Just because we are not in the same team that does not mean कि हमारा वो रिस्पेक्ट है, हमारा वो इमोशन उनके लिए नहीं बचा है।
तो बस यार इस पर्टिकुलर वीडियो में सिर्फ इतना ही। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर देना। बाकी भी मैं भी चलता हूं, मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Signing off.